जनलोक पाल और भष्टार को मुद्दा बना कर कई छोटे और नए राजटिन तेक दल दिली के चुनावी अखाडे में हैं इनमें से कई चहरे वो हैं जो कभी आम आदमी पार्टी में हुआ करते थे लेकिन आब आम आदमी पार्टी के खिलाफ ताल ठोक रहे हैं जनलोक पाल के मुद्दे पर अन्ना हजारे के साथ अर्विन केजरिवाल ही नहीं देश भर के लाखों लोगों ने एक जो ठोकर व्यवस्था परिवर्तन की लडाई लड़ी थी लेकिन वक्त गुजरने के साथ लड़ाई कमजोर होती गई और लोग दिखरते गए आज आलम ये है कि दिल्ली के चुनावी अखाडे में केजरिवाल और अन्ना समर्थक आमने सामने हैं पीले रंग की अन्ना टोपी लगाई ये लोग विश्व शक्ती पार्टी के सदस्य हैं अन्ना और रामदेव के आंदोलन के बाद बनी इस पार्टी का मुख्य चुनावी मुद्दा जनलोकपाल बिल और काला धन वापिस लाना है एक वक्त इंडिया अगेंस्ट करप्शन के सदस्य रहे डॉक्टर तरुन कुमार विश्व शक्ती पार्टी के टिकेट पर चान्नी चौक से चुनाव लड़ रहे हैं डॉक्टर तरुन के निशाने पर आम आदमी पार्टी के उमीदवार और उनकी नीतिया हैं शिक्षा स्वास और सुरक्षा के नारे के साथ नया दोर पार्टी भी चुनावी मैदान में हैं खुद को आम आदमी पार्टी का विकल बताने वाली इस पार्टी ने देश भर में 450 उमीदवार उतारे हैं पेशे से डॉक्टर नाभित कपूर पूर्वी दिल्ली से नया दौर पार्टी के उमीदवार है नाभित कुछ महीने पहले तक आम आदमी पार्टी के सदस्य थे लेकिन अब घर-घर घूम कर केश्विवा सरकार की पोल खोलने का दावा कर रहे हैं अन्ना अंदोलन के दोरान मिले जन समर्थन के बाद बनी आम आदमी पार्टी ने दिल्ली के विधान सभाच नाव में शांदार जीत हासिल की थी लेकिन पार्टी में अन्देगी, खेवे बाजी और टिकेट बटवारे जैसे मुद्दो पर नराज होकर कई नेताओ और समर्थकों ने अलग रास्ता पकड़ लिया है एक समय पर घरश्टाचार के खिलाफ सड़क पर लड़ाई इन सभी लोगों ने साथ लड़ी थी लेकिन चुनावी मैदान में अब ये सभी लोग एक दूसरे के आमने सामने खड़े हैं यही पार्टिया आम आदमी पार्टी का विकल्ब बन के जनता के बीच में उतरी हैं और अब जनता को ही ये तैय करना है कि वो किस पर विश्वास करते हैं Camera Person Neha के साथ साक्षी खनना दिली आईडेन सेवन